So hello everyone, once again welcome back to video. So जितने भी स्टूडेंट्स यार csab counselling में पार्टिसिपेट करने वाले हो, आप सभी के लिए यार ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यार आखिरकार csab counselling के लिए क्या क्या यार आपको जो है प्रोसेस करने पड़ रहे होंगे। जो भी स्टूडेंट्स यार JoSAA Counselling में पार्टिसिपेट करे हुए थे, तो JoSAA Counselling के सिक्स राउंड का यार आज रिजल्ट आने वाला है। तो सिक्स राउंड का रिजल्ट आने के बाद अगर जो आप csab counselling में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हो तो आपको क्या क्या प्रोसेस आखिरकार करना पड़ रहा होगा। अगर जो यार आपको JoSAA Counselling में सीट का सीट कन्फर्म जो है आपका मिल चुका था, तब क्या प्रोसेस करना पड़ रहा होगा। JoSAA Counselling में जो है आपको सीट जो है मिला था लेकिन कैंसिल हो गया था, तब क्या प्रोसेस करना पड़ रहा होगा। JoSAA में सीट का आपका अलॉटमेंट हुई नहीं हुआ था, या फिर JoSAA Counselling में आपने पार्टिसिपेट ही नहीं किया हुआ था, फीस पेमेंट ये सबसे रिलेटेड सारी चीज़ों के बारे में यार मैं बात करने वाला हूँ। सो मेक श्योर वीडियो को एंड तक देखना। एंड इससे पहले यार अगर जो आपको यार csab 2023 Counselling में आप पार्टिसिपेट करने वाले हो, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार भैया मैं चॉइस फिलिंग कैसे करूं, मेरे को नहीं समझ में आ रहा है कि कौन कौन से N I T, triple I T, G F T I college को मेरे को चॉइस फिलिंग में डालना चाहिए ताकि मेरे को टॉप ब्रांच का अलॉटमेंट हो सके एंड हंड्रेड परसेंट कन्फर्म जो है मेरे को csab counselling में सीट का जो है अलॉटमेंट हो सके। क्योंकि यार बहुत सारे स्टूडेंट जो है ऐसे हैं JoSAA Counselling में यार एक छोटी सी मिस्टेक के कारण उनका मिला हुआ सीट जो है फाइनली कैंसिल हो चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने यार चॉइस फिलिंग में मिस्टेक कर दिया एंड उसके बेसिस पे उनको जो है कॉलेजेस का अलॉटमेंट नहीं हो पाया। सिक्स राउंड Counselling में भी देखो अलॉटमेंट हो पाएगा फिर नहीं हो पाएगा। तो इन सभी चीज़ों के अगर जो है आपको कोई भी डाउट हो रहा है तो सिंपली से यार आप csab counselling guidance के लिए इनरोल कर सकते हो। इसमें यार आप लोग देख सकते हो इन सभी डाउट्स का आंसर यार इन csab counselling guidance में आपको मिल जाएगा। आपको यार कॉलेज का लिस्ट में प्रोवाइड करूंगा, आपको N I T, triple I T, G F T I college किस तरीके से आपको चॉइस फिलिंग करना है, किस तरीके से आपको रीअरेंज करना है ताकि आपको हंड्रेड परसेंट कंफर्म जो है csab counselling में आपको सीट का अलॉटमेंट हो सके with top branches and top N I T, top triple I T, top G F T I college, है ना। इसमें यार जो है इनरोल करने के लिए सिंपली से यार ये जो व्हाट्सअप नंबर दिया गया इस व्हाट्सअप नंबर पे आपको जो मैसेज करना है कि यस भैया मैं csab counselling guidance में इनरोल करना चाहता हूँ। अननेसेसरी यार आप लोग जो है कोई भी मैसेज नहीं करना, कोई भी छोटी मोटी डाउट ये सब पूछने के लिए, क्योंकि उतना टाइम नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी इनरोल कर चुके हैं, उन्हीं सभी स्टूडेंट्स का जो है क्वेश्चन डाउट कर सोल्व करते करते पूरा टाइम मिस खत्म हो जाता है, पूरा दिन खत्म हो जाता है, है। तो अगर जो सीरियसली आप हो Counselling गाइडेंस लेना चाहते हो तभी आप इस नंबर पर कॉन्टेक्ट करना कि हाँ भैया मैं इनरोल करना चाहता हूँ। Then after आगे का process and choice filling PDF सब मैं आपको सेंड कर रहा हूँ, आपको ये सारा सपोर्ट जो है आपको मिल रहा होगा, है ना। चलो अब जो है फाइनली इस वीडियो के मेन टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यार देखो वैसे स्टूडेंट्स की बात करता हूं जो कि यार JoSAA Counselling में पार्टिसिपेट करे हुए थे लेकिन सीट का जो है अलॉटमेंट नहीं हुआ था। तो आपको यार सिंपली से यही करना है, डायरेक्ट जो है आपको रजिस्ट्रेशन करना है। थर्ड ऑफ अगस्त से csab counselling का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। सीट एक्सेप्टेंस फीस आपको पेमेंट करना है। जैसा कि यार आपको पता है csab counselling में पहले ही इनिशियल में ही स्टार्टिंग में ही रजिस्ट्रेशन के टाइम में ही सीट एक्सेप्टेंस फीस आपको पेमेंट करना पड़ेगा। एंड उसके बाद फिर यार डॉक्यूमेंट्स ये सब अपलोड करोगे, डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा एंड उसके बाद फिर आप लोग चॉइस फिलिंग करोगे। तो चॉइस फिलिंग मेन इंपॉर्टेंट होता है। चॉइस फिलिंग अगर जो आप अच्छे से करते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट कंफर्म आपको top N I T top branch के साथ आपको अलॉटमेंट हो जाएगा। चॉइस फिलिंग आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मेक श्योर आप इस csab counselling guidance में इनरोल कर सकते हो। इस नंबर पर आप जो है सिंपली से मैसेज कर देना, seven two five six zero seven eight seven zero four WhatsApp number है ना।
उसके बाद फिर नेक्स्ट बात करते हैं वैसे स्टूडेंट जिनको यार JoSAA Counselling में सीट का अलॉटमेंट हो चुका था, तो आपको यार देखो you have already paid seat acceptance fees. आपको यार JoSAA Counselling में किसी भी राउंड में, चाहे राउंड वन में, टू में, थ्री में, फोर में, किसी भी राउंड में सीट का अलॉटमेंट हुआ पड़ा है तो आपने यार सीट एक्सेप्टेंस फीस आपने पेमेंट कर दिया होगा। अगर जो सीट एक्सेप्टेंस फीस नहीं पेमेंट किया होगा तो आपका सीट कैंसिल हो गया होगा, जो कि मैं नेक्स्ट पॉइंट में बताने वाला हूँ, है ना। तो सीट एक्सेप्टेंस फीस अगर जो आपने पेमेंट कर दिया है तो अब यार सिर्फ और सिर्फ आपको एक ऑप्शन यानी कि एक यार आपको और भी स्टेप करना है कि आपको pay the partial admission fees six round का जैसे ही आपका आज सीट का अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा, उसके बाद फिर अगर जो आपको जो सीट अभी तक अलॉटेड है उससे अगर जो अपर मीन सीट मिलता है, अपर एनआईटी जो आपने अ, अभी तक जो सीट मिला हुआ है उसके ऊपर का जो चॉइसेस अगर जो अलॉट होता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज तो पर भी आपको जो सीट एक्सेप्टेंस फीस आपने पेमेंट कराया उसके बाद फिर आपको पार्शियल एडमिशन फीस पेमेंट करना है, ताकि आपका जो JoSAA राउंड में अभी तक जो सीट अलॉटेड है वो भी आपका रहेगा। एंड नेक्स्ट राउंड में यानी कि CSAB counselling में जो आप लोग पार्टिसिपेट करोगे, अगर जो CSAB counselling में आपको अच्छा जो अभी JoSAA Counselling में जो अलॉटेड है उससे अगर जो बेटर ब्रांच बेटर एनआईटी मिलता है तो फिर CSAB counselling में आप जाओगे, CSAB counselling वाला सीट आपको अलॉटमेंट होगा, तो JoSAA Counselling में जो अभी अलॉटेड है वो सीट कैंसिल हो जाएगा एंड उसमें फिर एडमिशन ले पाओगे, है ना। तो इसीलिए आपको जो है पार्शियल एडमिशन फीस पेमेंट करना मस्ट है। अगर जो पार्शियल एडमिशन फीस नहीं पेमेंट करने करते हो तो अभी ही JoSAA Counselling में जो अभी तक सीट अलॉटमेंट हुआ पड़ा है वो सीट जो है कैंसिल हो जाएगा एंड CSAB में आप लोग पार्टिसिपेट तो कर पाओगे, ईजिली कर पाओगे, लेकिन JoSAA में जो सीट अलॉटेड है वो फिर कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो अगर जो JoSAA में सीट अलॉटेड है तो आपको पार्शियल एडमिशन फीस भी आपको पेमेंट करना है, अदरवाइज सीट जो है आपका कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट यार अब जो है वैसे स्टूडेंट्स का बात करते हैं जो स्टूडेंट्स का JoSAA में सीट का अलॉटेड तो हो गया था लेकिन सीट जो है कैंसिल हो गया था एंड इसका बहुत सारा रीजन हो सकता है, ड्यू टू विड्रॉ, आपने विड्रॉ का ऑप्शन चूज कर लिया था, या तो फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गलत पा, पाया गया था तो आपका सीट कैंसिल हो गया, या फिर आपने विलिंगनेस नहीं सबमिट कर पाया था, फ्रीज फ्लॉट स्लाइड का ऑप्शन ये सब नहीं चूज कर पाया था, आपने जो है सीट एक्सेप्टेंस फीस नहीं पेमेंट कर पाया था, है ना। तो इन सभी रीजन के कारण आपका जो है सीट कैंसिल हो गया। तो आपका तो पर भी सिंपली से आपने सीट एक्सेप्टेंस फीस जो आपने पेमेंट कराया हुआ है वो आपका जो है आपका विड्रॉ यानी कि सिंपली से आपका जो है फीस जो है रिफंड हो जाएगा। एंड पार्शियल एडमिशन फीस आपका तो सीट ऑलरेडी कैंसिल हो चुका है तो आपको नो पार्शियल एडमिशन फीस आपको नहीं पेमेंट करना है। सीट एक्सेप्टेंस फीस आपने जो पेमेंट किया हुआ है वो आपका रिफंड हो जाएगा। एंड सिंपली से यार CSAB counselling में पार्टिसिपेट करने के लिए सिर्फ एक प्रोसेस करना है आपको, सेम एज जिस तरीके से आपने JoSAA में रजिस्ट्रेशन किया था उसी तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है CSAB counselling में, सेम एज JoSAA Counselling की तरह। उसके बाद फिर यार आगे का प्रोसेस यानी कि डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो गया, सीट एक्सेप्टेंस फीस पेमेंट हो गया, आपको चॉइस फिलिंग करना है, तो ये सब सारा प्रोसेस करोगे। अगर जो सीट आपका कैंसिल हो चुका है सिंपली से आपको रजिस्ट्रेशन डायरेक्ट करना है, अगर जो आपने फीस पेमेंट किया था सीट एक्सेप्टेंस फीस तो वो आपका रिफंड हो जाएगा। अब यार बात करते हैं नेक्स्ट वैसे स्टूडेंट जो, जिन्होंने JoSAA Counselling में पार्टिसिपेट ही नहीं किया है, तो आपने यार पार्टिसिपेट नहीं किया है कोई बात नहीं है, आपको डायरेक्ट जो है CSAB counselling के लिए रजिस्ट्रेशन करना है, जो कि यार ऑफिशियल वेबसाइट पे थर्ड ऑफ अगस्त से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स यार बोल रहे थे कि भैया csab counselling का क्या डेट खत्म हो गया है, है ना। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को यार ये भी नहीं पता है, csab counselling में पार्टिसिपेट तो करना है लेकिन डेट ये सब के बारे में भी नहीं पता है। तो थर्ड अगस्त से तीन अगस्त से आपका रजिस्ट्रेशन ये स्टार्ट होगा, उसके बाद फिर चॉइस फिलिंग ये सब सारा प्रोसेस होगा। तो वो सब यार सारा वीडियो आते रहेगा, फ्री का भी वीडियो और किस तरीके से आपको चॉइस फिलिंग ये सब करना है सारा आपको गाइडेंस मिलता रहेगा। सो मेक श्योर चैनल पे आप लोग नए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर देना। एंड उसके बाद फिर मैंने बताया रजिस्ट्रेशन आपको करना है, उसके बाद फिर सीट एक्सेप्टेंस फीस, जैसा कि यार आपको पता होगा स्टार्टिंग में ही सीट एक्सेप्टेंस फीस पेमेंट करना पड़ता है। उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन, आपका वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे, उसके बाद फिर आपको चॉइस फिलिंग ये सब का प्रोसेस करना है। चॉइस फिलिंग के लिए यार आपको हंड्रेड परसेंट मैं यार रिकमेंड करूंगा Counselling गाइडेंस में जरूर से जरूर इनरोल कर जाओ, ताकि आपको अच्छे से मैं चॉइस फिलिंग करवा सकूँ, ताकि आपको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म जो है आपको सीट का अलॉटमेंट हो पाएगा। तो सिंपली से यार इस व्हाट्सअप नंबर पर आपको यार मैसेज कर देना है, है ना। इस व्हाट्सअप नंबर पे जैसे ही आप मैसेज करोगे यस भैया मैं Counselling गाइडेंस में इनरोल करना चाहता हूँ, उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस एंड सारा जो है आपको चॉइस फिलिंग का कॉलेज लिस्ट पीडीएफ ये सब मैं प्रोवाइड करूंगा। आपको खुद मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आपको चॉइस फिलिंग करना है, कौन कौन से N I T, triple I T, G F T I college को आपको चॉइस फिलिंग में डालना है, किस तरीके से चॉइसेस को रीअरेंज करना है, ये सब सारा जो है गाइडेंस मेरे तरफ से मिल रहा होगा, है ना। बाकी आप कभी भी आपको कोई भी डाउट हो, डाउट हो डायरेक्टली आप मेरे को पर्सनल कॉलिंग नंबर मेरा आपके पास रहेगा, कभी भी कुछ भी डाउट पूछ सकते हो। सो बाकी बात सर इस वीडियो में इतना ही। बाकी नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो मेक श्योर आप लोग कमेंट करना, ताकि मैं आपकी कमेंट्स, आपके डाउट, आपके क्वेरीज के बेसिस में भी जो है नेक्स्ट वीडियो बना सकूँ। So that's all about this video, thank you so much and wish all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, love you all.